दोस्तों आपका स्वागत है मेरे YouTube channel technical study Manish में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं VDR की। देखिए VDR क्या होता है, ये इनके टू टाइप्स होते हैं। एक होता है सिलिकॉन कार्बाइड VDR, एक होता है धातु ऑक्साइड VDR। तो दोनों टाइप्स हम में ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस होता है हम लोगों के लिए वो होता है धातु ऑक्साइड VDR। तो हम लिख लेते हैं, पहला जो होता है VDR silicon carbide VDR और एक होता है धातु ऑक्साइड VDR। ठीक है, VDR को वेरिस्टर भी बोलते हैं और VDR का फुल फॉर्म होता है वोल्टेज डिपेंडेंट रेजिस्टेंस। ठीक है, वोल्टेज डिपेंडेंट रजिस्टर यानी कि जो ऐसा रेजिस्टेंस जो वोल्टेज पे डिपेंड करे। ठीक है, और VDR जो होता है ओम्स के नियम का पालन नहीं करता है, यानी कि ओम का नियम होता है R बराबर V अपान I। ठीक, पर ये इस नियम का पालन नहीं करता, ये इसके जस्ट अपोजिट होता है I अपान V। ठीक है, ये VDR है और जो ये रेजिस्टेंस होता है, ये रेजिस्टेंस इस नियम का पालन करता है और ये इस नियम का पालन करता है VDR। ठीक है, दोनों रजिस्टर ही हैं क्योंकि बात डालते हैं और इनका रेजिस्टेंस हाई होता है। जब आप एक सही VDR का रेजिस्टेंस चेक करेंगे तो इनका जो रेजिस्टेंस बताएगा MULTIMETER से तो इन्फिनाइट बताएगा। ठीक, अगर जो ख़राब होगा उसका रेजिस्टेंस कुछ भी बताएगा, कुछ ओम्स बताएगा या कुछ भी बता सकता है, पर जो एक सही VDR होगा इन दोनों पिनों पे लगा के जब चेक करेंगे रेजिस्टेंस वैल्यू पे तो इन्फिनाइट बताएगा, यानी कि आपके MULTIMETER में कोई भी डिजिट शो नहीं करेगा, उसे इन्फिनाइट कहते हैं। धातु ऑक्साइड जो VDR होता है, कहीं कहीं आपको ये ZOV लिखा होगा और कहीं MOV होगा। ठीक है, तो मेटल ऑक्साइड वेरिस्टर। ठीक, और ये आप देख रहे हैं जैसे ये इसमें एक नंबर लिखा होता है, ये देखिए 621 के डी टेन। ठीक, तो ये क्या नंबर है, इसको कैसे पहचाना जाए? 621 के डी टेन। ठीक है, ये आप देख रहे हैं क्लियर।
तो ये आप नंबर देख रहे हैं छः सौ इक्कीस के डी टेन। तो इन्हीं नंबरों से इनकी पहचान होती है। छः सौ इक्कीस क्या है, के क्या है, डी क्या है और टेन क्या है, क्या है। तो जो डी के बाद टेन नंबर, यानी कि कहीं कहीं ये नंबर उल्टा ऐसे भी लिखा होता है, टेन डी छः सौ इक्कीस के, ठीक है। तो टेन होता है इसका डायमीटर, यानी कि डायमीटर जो होता है वो एम एम में होता है, यानी कि टेन एम एम, ठीक। और टेन एम एम बराबर होता है एक सेंटीमीटर, ठीक। तो ये इसका डायमीटर होता है। ये देखिए आप ऐसे रखेंगे और इसको ऐसे आप नापेंगे तो ये टेन एम एम हो जाएगा, ठीक है। ये तो इसकी बात हो गई। अब इसकी बात करते हैं डी की। तो डी में भी कई क्वालिटी नंबर्स होते हैं। डी का जो नंबर होता है यहाँ पे जाए, जैसे यहाँ डी लिखा है तो इसका नंबर होगा स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड, ठीक। और यहाँ अगर ई लिखा है इसकी जगह ई लिखा है तो इसकी मतलब होता है हाई एनर्जी, ठीक है, हाई एनर्जी। और आर यहाँ पे अगर लिखा होगा तो आर का मतलब होता है applicable only for thirty four M M, जो टाइप होते हैं ये उनके लिए होते हैं, यानी कि जो थर्टी फोर एम एम का मतलब है कि वो उनका डायमीटर यहाँ से लेके यहाँ तक हो, काफ़ी बड़े हों। तो ये हम लोग केवल डी यूज करते हैं नॉर्मली, ठीक है। अब 621 क्या है? 621 आप रेजिस्टेंस वैल्यू निकालना जानते हैं, ठीक। 621 तो 62 और 10 यानी कि 1 और 1 हम का कलर कोड होता है ब्राउन, और ब्राउन को थर्ड नंबर पे जीरो रखते हैं, यानी कि ये हो गया 620 वोल्ट, ठीक। तीसरे नंबर पे ये 621 वोल्ट। और क्या होता है इसका टॉलरेंस, यानी कि voltage of tolerance, voltage of tolerance, ठीक। यानी कि जैसे 621 वोल्ट है, ए, सॉरी 620, तो इसको प्लस माइनस टेन, यानी के की जो वैल्यू होती है टॉलरेंस में प्लस माइनस टेन, और जे की वैल्यू होती है प्लस माइनस फाइव परसेंट और एम की वैल्यू जो होती है प्लस माइनस ट्वेंटी परसेंट। तो ये के की है, तो इसमें एक बार हम लोग 620 में इसका 620 का 10 परसेंट निकालेंगे तो 62 और एक बार 620 62 प्लस कर देंगे तो जो वैल्यू आएगी ये एमओवी हाईएस्ट रेंज पे यहाँ तक सेफ रहेगा। और जैसे ही यानी कि छः सौ इक्कीस सॉरी छः सौ बीस और sixty two six eight two जितने जैसे इसको सिक्स एट टू वोल्ट से ज़्यादा मिलेगा ये एमओवी ख़राब हो जाएगा और आपके सर्किट को सेव कर देगा। ठीक, ये तो इसका नंबरिंग हो गई, कैसे निकाला जाता है। अब ये लगाया कैसे जाता है। सपोज करिए आपके पास कोई सर्किट है, ठीक है, उसमें कई सारे components लगे हैं, कंडेंसर, रजिस्टर, कई सारे components लगे हैं और उसका आउटपुट एक कोई बल्ब है, ठीक है, और इस पर ये फेस और न्यूट्रल दिया जा रहा है। तो जो वेरिस्टर लगता है, ठीक, जो वेरिस्टर लगेगा यानी कि एमओवी, ठीक, उसको पैरेलल पे लगाएंगे और पैरेलल पे लगाने के बाद यहाँ पे हम एक फ्यूज लगा देंगे, ठीक, यहाँ पे फ्यूज लगा देंगे और फिर यहाँ से फेस न्यूट्रल देंगे, ठीक, ये प्लस माइनस की सप्लाई, प्लस माइनस, ठीक। अब क्या होगा कि जैसे ही मान लीजिए कोई सब एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको, जैसे कोई 230 वोल्ट का एमओवी लगा है तो 230 वोल्ट से जैसे इसको हाई मिलेगा यानी कि 230 इसको मिला, ये सेफ है, आपकी सर्किट सेफ है। और 231 वोल्ट जैसे ही इसको प्राप्त होगा ये एमओवी का एम्पियर बढ़ जाएगा, ठीक, एम्पियर बढ़ जाएगा और क्या होगा कि ये फ्यूज तुरंत खराब हो जाएगा और आपकी सर्किट सेफ हो जाएगी। तो यही इसका काम होता है कि ये जिस, जिस, जिस वोल्टेज रेटिंग का होता है और उससे जैसे ही वोल्टेज अधिक मिलता है ये सर्किट को सेव कर देती है, एमओवी आपकी ख़राब हो जाएगी। ठीक, आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। video लंबा है उसके लिए माफ़ी। अब इसका ग्राफ कैसे होता है तो आप देख लीजिए, आपने पढ़ा होगा। ये मान लीजिए वोल्टेज है और ये एम्पियर है, ठीक है। तो जैसे इसको वोल्टेज यहाँ पे मान लीजिए 230 है, ठीक, यहाँ पे इस जगह 230 हो रहा है और यहाँ पे दो सौ इकतीस एग्जाम्पल के तौर पे। तो 230 तक तो इस इसका इतना रेजिस्टेंस हाई होता है कि ये एम्पियर यहाँ से इधर से उधर नहीं जा पाता। जो सप्लाई आपकी जाती रहती है वो सीधा circuit पे इस टाइप से जाती रहती है, ठीक है। और जैसे दो सौ इकतीस मिलेगा इसका एम्पियर हाई हो जाएगा, इस टाइप से एम्पियर इसका हाई हो जाएगा। और एम्पियर हाई होने की वजह से जो करंट हम लोगों का इधर जा रहा था सीधा, इससे ना इधर से ना होके इससे जाएगा और ये एमओबी ख़राब हो जाएगी। और क्यों ख़राब हो जाएगी? क्योंकि इसका इतना एम्पियर हाई हो जाएगा और एम्पियर हाई होने की वजह से ये जो आपका करंट है इधर ना जाके आगे ना जाके यहाँ इससे रिटर्न होने लगेगा और जो ये कम वैल्यू का फ्यूज लगा होगा ये फ्यूज हो जाएगा ख़राब और साथ में ये एमओबी भी ख़राब हो जाएगी। अधिकतर ट्वेंटी परसेंट केस में एमओबी ख़राब होती है, नहीं तो आपका फ्यूज ख़राब होता है और फ्यूज आप रिपेयर करके फिर circuit को काम में ले सकते हैं। तो मैंने आपको कई सारे पॉइंट बता दिए, एक तो इसका टाइप्स बता दिया, ठीक, सेकंड नंबर आपको ये बता दिया और थर्ड नंबर पे आप ये ले सकते हैं, ठीक। फोर्थ नंबर पे मैंने इसकी वर्क कैसे लगाया जाता है इसको, और फिफ्थ नंबर पे इसका circuit आपको डायग्राम बता दिया कि ये कैसे वर्क करता है, ठीक। अब सिक्स नंबर जो ले लेते हैं इसकी, सॉरी सिक्स नंबर जो ले लेते हैं इसकी testing ले लेते हैं, सॉरी testing. देखिए एमओबी के अगर अगर MULTIMETER से बजर बजर रेंज पे या रेजिस्टेंस रेंज पे, ठीक, अगर ये इन्फिनाइट बताता है तो हमारा एमओबी सही, ठीक है। अगर कुछ भी अंक बताए अंक बताए तो खराब, ठीक, ये इतना याद रखिए। आपको आपको दिखा भी देता हूँ। देखिए एमओबी का रेजिस्टेंस हाई होता है तो हम उसको रेजिस्टेंस हाई पे चेक कर लेते हैं। बजर पे इस वजह से हमने बताया आपको क्योंकि बजर कई सारे MULTIMETER जो अच्छी क्वालिटी का उनमें बजर रेंज पे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा हाई रेजिस्टेंस पे लगा है, अब इसकी हम वैल्यू चेक करते हैं। तो ये देखिए कोई डिजिट नहीं शो हो रहा है और हम इसको टच कर रहे हैं, ठीक। आप फिर से देखिए कोई भी अंक नहीं शो हो रहा है। ये हमारी वो भी सही है। अब एक ये एमओबी है हमारे पास, ठीक है। ये देखिए, ये डिजिट शो कर रही है, ठीक। चाहे आप MULTIMETER की प्रोडों को पलट दीजिए, फिर भी ये शो कर रही है। तो ये एमओबी हमारी ख़राब है, ठीक है। अब इसका जो मैंने नंबर बताया था 621 वोल्ट, तो अभी तो मेरे पास कोई ऐसा सिस्टम अभी है नहीं कि मैं आपको इसका जो वोल्टेज है, जो इसका वोल्टेज है वो मैं आपको लाइव चेक करके दिखा सकूं। तो मैंने कई आपको लगभग छः testing बता दी इसके बारे में और जानकारी दे दी। अगर ये जानकारी आपके पसंद आई हो तो video को लाइक करिए। अगर अभी तक आपने channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब जहाँ लिखा है उस पर क्लिक करिए और उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिलती रहे और आपके पास लेटेस्ट जो जानकारियाँ हैं वो मेरे द्वारा आती रहें और आप video को शेयर करते रहें। तो video देखने के लिए धन्यवाद।